मैं पंडित दिन देयाल जी के जन्म जहन्ती से करना चाहूंगा क्योंकि मेरे जैसे कई कारे करताओं का सहकार में आने की प्रेहना का मुल्स्तान दिन देयाल जी की अंत्योदय की नीती है और देश में सबसे पहले विकास की जब बात होती थी तब सबसे पहले अंत्योदर की बात जिनों ने की वो पंडित दिंदाहल जी थे आज उनका जन्मदिन है हमेरे जैसे लाखो करोरो कारे करताओं के लिए ये प्रियना प्राप्त करने का दिन है उसी दिन ये सहकारी सम्मेलन हो रहा है इसका मुझे बहुत बहुत आनन्द है मित्रो सबसे पहले आजादी के 75 साल के बाद और ऐसे समय पर जब सहकारीता आंदोलन को सबसे ज़्यादा जरूरत थी तब देश के प्रदान मंत्री जी ने स्वतंत्र सहकारीता मंत्रा ले बनाया इसलिए एजाएक सहकारी कारे करता भी और आप सब की और से मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद देना चाहता हूँ मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अपने अपने स्थान पर खड़े होकर सहकारीता अंदोलन का अनुमोदना जो प्रदान मंत्री जी ने किया है हम सब इसकी ताली बजा कर स्वागत करें और उनके प्रती धन्यवाद ग्रापन करें मैं फीस एक बार देश भर के करोडों सहकारीता के कारे करताओं के और से सहकारीता की नेताओं की और से प्रदान मंत्री जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ और मेरी और से एक विशेश धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि मेरी रूची का जो विशे है देश में सबसे पहला सहकारी मंत्री बनने का मौका उन्होंने मुझे दिया है मेरे लिए बहुत गवरव की बात है आज यहां जब हम खड़े हैं और एक नई शुरुवाद सहकारी तांदोलन को बल देने की गती देने की दिसा देने की सुरू होने जा रहे उस वक मैं इतना कहना चाहता हूं कि प्रदान मंत्री जी ने इस मंत्राले का स्थापना किया है तब मैं सहकारीता मंत्री एनाते देश बरके सहकारिता के नेताओं को कारेकरताओं को कहना चाहता हूँ कि निगलेक्षन का टाइम समाप्त हुआ है प्रायोरिटी का टाइम सुरूआ है आईए सब साथ में रहकर सहकारिता को आगे बनाएगे देश के विकास के अंदर सहकारिता बहुत मय तो पूर्ण योगदान दे सकते देश के विकास के अंदर सहकारिता का योगदान आज भी है मकर बहुत सारे आयामू के अंदर आयामू तक हमें पहुँचना बाकि है हमने इसको नए सीरे से सोचना पड़ेगा नए सिरे से रेखांकित करना पड़ेगा हमारे काम का दाइरा बढ़ाने पड़ेगा काम के अंदर सिस्त लानी पड़ेगी काम के अंदर पारदरिजिता भी लानी पड़ेगी और काम के अंदर सहकार रित्या की भावना को सभाव की तरह संसकार की तरह घूल मिलकर सहकारिता के अंदोलन को आगे बढ़ेंगे देश के करोडों किसान, वंचित, पीछडे, दलीत, गरीब, उपेक्सित महिलाएं उनको विकास का मार्ग केवल और केवल सहकारिता के माध्यम से ही प्रसस्त हो सकता है और कोई मार्ग नहीं है, कई लोग सहकारिता की प्रसंगिकता पर सवाल उठाते उनको लगता है कि सहकारिता आंदोलन अब इरिलेवन्ट हो गया है मैं बहुत मन से और बहुत मकमता के साथ कहना चाहता हूँ कि सहकारिता आंदोलन सबसे ज़्यादा प्रासंगिक कभी था तो अभी है और बहुत बड़ी मंजील भी काटना बाकी है हर गाउं में कॉपरेटिव के साथ जोड़कर सहकार से समरुदी ए मंत्र से हर गाउं को समरुद बनाना और समरुद गाउं के सम्पूट से देश को समरुद बनाना यही सहकारिया अंदोलन की भूमिका होती सहकारिता सब्द सह और कारिय ये दो सब्दों से बना हुआ है मिल जुलकर एक लक्स के साथ भात्रुबाव से एक दिशा में काम करना ही सहकारिता है और हम हो सकता है मैं हमेशा कहता हूँ हो सकता है कि देश के करोडों लोगों की हम सब कौपरेटिव क्षित्र में काम करने वालों की ताकत बहुत कम होगी आर्थिक ताकत भी सायद हमारी कम होगी मगर हमारी संख्या यह इतनी बड़ी है अगर इसको एक बार कोपेटिव के माध्यमसम इखठा करते है तो एक प्रचन्ड ताकत की निर्मिती होती है जिसको कोई हरा नहीं सब्सक्राइब और यह आपनों इस्वास के साथ सहकारिता अंदोलन ने एक नई शुरुआत करने का समय आगा है मोदी जी ने एक मंत्र दिया है सहकार से समरुद्धी का और उन्होंने जो 5 ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी का लक्स रखा है मैं आद मोदी जी को अस्वस्त करना चाहता हूँ कि सहकारिता क्षेत्र भी आपके 5 ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी के लक्स को पूरा करने के लिए एडी चोटी का जोड लगा दे गया और मित्रो हमारी जो सहकारिता से ताकत बनती है वो ताकत देश को समरूद करने की दिशा में आएगी इसका मुझे विश्वास है सहकारिता अंदोलन भारत के क्रामे समाज की प्रकति भी करेगा और एक नई सामाजिक पून्जी का कंसेप्ट भी खड़ा करेगा पून्जी के दुनिया बर में कई व्यक्ष्या है मगर हम दस अजार साल से जिने वाले लोग है दस अजार साल की संस्कूर्थी का वहन करने वाले लोग है सामाजिक पून्जी का कंसेप्ट सामाजिक पून्जी का विचार है और सामाजिक पुन्जी का संसकार हमारे सहकारिता अंदोलन को बहुत आगे ले जाएगा कई देशों के अंदर सहकारिता कानून से अस्तितों में आती है कई देशों के अंदर सहकारिता छोटी छोटी पैक्स और बाकी सहकारी सम्मितियों के सम्विदान से अस्तितमा आती है भारत में ये व्यवस्था के लिए जरूरी है भारत की जनता के स्वभाव में सहकारिता घुल मिल गई है इसके संसकार के अंदर सहकारिता है ये कोई उधार लिया हुआ कंसेप्ट नहीं है हमारे स्वता काम से प्रगट हुआ ये सहकारिता कंसेप्ट है इसलिए भारत में कभी सहकारिता अंदोलन कभी भी इरिलिवंट नहीं हो सकता मित्रो मैं बहुत समय से लगबग पचीस साल से सहकारिता अंदोलन से जुड़ा हूँ छोटे सी छोटी इकाई से लेकर राज्यकक्सा की बड़ी इकाईों तक मैंने काम किया है मैंने देखा है कई सारे संकट आते हैं सरकारे सरकूलर निकालती हैं परिपत्र निकालती हैं परिपत्र का मॉनिटरिंग करना पड़ता है मगर हमारे सहकारिता अंदोलन वाले कोई परिपत्र की रहा नहीं देखते बाढ आती है तो गाउं की पैक्स वाँ खड़ी हो जाती है और सब को खाना किलाने का काम करती है उ अपने कारे छेत्रे के अंदर चाहे अकाल हो चाहे साइकलोन हो चाहे बारिस ज्यादे आई हो बाड़ हो वो काम के लिए एक मुस्त होकर सब खड़े हो जाते हैं सहकारी आंदुलन ने इस देश को धेर सारे संकटों में यहाँ पर बाहर निकालने के लिए अपना योगदान दिया है सहकारीता भारत के लिए नहीं नहीं है 1904 से लेकर आज तक भारत नी सहकारीता अंदुलने ने धेर सारे मकाम देखे बहुत चड़ाई उंचाई को भी हमने देखा है कभी हम गीरे कभी संबले कभी आगे बड़े तेजी से आगे पड़े कभी धीरे हुए परंतु गती नहीं रूखी और मेरा आप सभी से यही अनुरोध है कि यह गती नहीं रूखनी चाहिए। गती नहीं रूखनी चाहिए। कारी आंदोलन की गुड ट्रेक्टिसिस आपके सामने बताना चाहिए। सबसे पहले मैं गुजरात से आता हूँ, मैं अमूल की बात करना चाहता हूँ। अमूल का जन्मा सरदार पटेल की दिर्ग दृष्टी से हुआ। 1946 में अंग्रेजों ने एक फैसला किया कि किसानों ने कंपलसरी फरज्यात रूप से अपना सारा दूद एक प्राइवेट कंपनी को देना पड़ेगा। इसके खिलाप एक अंदोलन हुआ, खेडा जिले के अंदर सरदार पटेल ने त्रिभोन भाई को कहा कि जब तक आप दूद बेचने की व्यवस्ता नहीं करते तब तक दूद का अंदोलन ये इसके खिलाप अंदोलन कभी सफल नहीं होता। और वहाँ एक सुरुवात हुई अमूल की। सरदार पटेल के मार्दसन में त्रिभोन भाई पटेल ने दो प्राथमिक ग्राम दूद उत्पादक समिटियों का पंजी करण किया, जिसमें 80 किसान जुगे हैं, सिर्फ 80 किसान। और वह अमूल आज कहां हैं। गाओं को एमपावर करने का काम किया है, मैंने तो गाओं में देखा है गुजरात में, सनिवार को जब मैला के हाथ में अपना चैक आता है या कैस आती है, इसके चेहरे पर हर्स देकर मन को बहुत अंदर तक सानती होती। 36 लाग किसान परिवारों को अमूल आज अपने साथ जुड़ा है। 18 जिलो का ये फेडरेशन है, 87 से ज़्यादा डेरी के मैनुफेक्चरिंग प्लांट बनाए हैं और उसकी प्रबंदन क्समता 49 मिलियन तक की प्रबंदन क्समता बनाई है। इस्टॉल केपेसिटी 49 मिलियन टन दूद को प्रोसेज करने की है। आप कल्पना कर सकते हैं। पापड बहुत कम लोगों को यहाँ पर भी मालूम होगा लिजज़ पापड को उपरेटिव। हजार महिलाएं लिज़ज़ के कोपरेटिव अंदोलन से जुड़ी है। और इस सकसे स्टोरी देश भर की महिलाओ के लिए एक प्रहना का स्तुरूथ है। अमूल और लिज़ज़ दोनों आज सपल है तो देश की महिलाओ का इसके अंदर बहुत बड़ा योगडान है। दूद भरने में भी और पापड बनाने भी। इपको जो आज हमारे यजमान हैं चेर्मेन साब भी बैठे हैं, एमडी अवस्ती भी बैठे हैं। इपको ने इस देश की हरित करांटी को एक नई दिशा देने का काम किया है। 1967 में 57 कोपरेटिव के साथ एक स्पेसिफाइज सोसाइटी बनी और वो बढ़ते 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 आज 36,000 से ज़्यादा कोपरेटिव को मेंबर बनाकर लगबग 5.5 करोड किसानों को इसका लाभांस पहुचा दी। आप कल्पना कर सकते हैं। एक बहुत बड़ी कंपनी अगर कुछ कमाएगी तो इसका सबसे बड़ा हिस्सा इसके मालिक के पास जाएगा। और इपको जो कुछ भी कमाएगी इसका पाई पाई ये साड़े 5 करोड किसानों के घर में जाएगा। इसी को कौपरेटिव के। आज इपको ने लगबग देश के उरुवरक की पूरी जिम्मेदारी दो तिन और कौपरेटिव को साथ मिलगकर उठाई और मैं अभिनंदन करना चाहूंगा चैर्मेंड साब और MDG का अवस्थी का किनोंने नैनो टेकनोलोजिक और जमिन पर उत के लिए और इसके माध्यम से मुझे पुरा विश्वास है कि कोपरेटिव संस्ताओं के माध्यम से ही आने वाले दिनों में वो दिन दूर नहीं है कि उरुवरक खाद इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हम आत्म निर्भर बनेंगे और हमारा उरुवरक हमारे द की सेर प्रदत मुडी लगबग 388 करोड हैं सेर धारकों को एक साल में 218 करोड रुपे का लाबांस क्रिपकों ने दिया है अब इससे कल्पना करिए यह सब सक्से स्टोरी है और इतना ही नहीं है बहुत लंबी सूची है नैफेड है मैं मनिपूर गाया था रेणू हत कर गा हस्त सिल्फ 75 साल से एक लई के साथ वो कौपीटी में अपना युगदान करता है 1925 से चालता चलती हुई उरालूंगल स्रम अनूबंद सहकारी समिती केरल थोटा मारता सहकारी संग द्रावनगिरी करनाटक कोजी कोट जिल्ला सहकारी होस्पिटल डेर सारी चीजे जिनोंने सहकारी आंदोलन के माध्यम से कैसे छेटे छोटे लोगों से पुंजी इखटा करकर देश के अर्थतंत्रा और देश के विकास में कितना बड़ा योगदान दे सकते हैं और सभी मुनाफ़ा वो छोटे छोटे निवेशकों की घर में कैसे जा सकता है इसका उदान प्रबन निर्देशक है जैर्मेन है डाइरेक्टर्स हैं मैं सब को निवेधन करना चाहता हूं कि हमने काफी कुछ करना बाकी है क्या बीच संसकरन में हमारी ये सफल कोपरेटिव अपना योगदान नहीं दे सकती है क्या अच्छे बीच क्यों विदेश से लाने आत्मा निर्बर नहीं हो सकते हैं क्या कोई कोपरेटिव चैलेंज एक्सेप्ट करकर किसानों की उपज को निर्यात करने का ट्रेडिंग हाउस नहीं बन सकती है क्या जिसके माध्यम से छोटी-छोटी मंडिया अपनी उपजों को विदेश में एक्सपोर्ट कर सके अगर यह हमारे सफल कोपरेटिव एक-एक क्षेत्र को पकड़कर एक्सपन्सन का काम करें तो मुझे विश्वास है कि पांच साल के अंदर कोई ऐसा क्षेत्र नहीं होगा जहां कोपरेटिव की पैट्री होगी और सहकारिता मंत्रा ले इसलिए बनाया है कोपरेटिव को मजबूत करना है कोपरेटिव का व्याप्त बढ़ाना है कोपरेटिव के अंदर पारदरसी डालानी है कोपरेटिव संस्थाओं को मॉडरनाईज करना है कोपरेटराईज करना है और यह स्परधा में टिक जाए इ ये सारी चीजों को करने के लिए ही हमने कौपरिटिव मंत्रारे प्रधान मंत्री जी ने बनाया है मित्रों आज मैं आप लोगों को इसलिए बताना चाहता हूँ आप सब लोग कौपरिटिव संस्ताओं से जुड़े हुए लोग हैं मगर जब तक जामवन ने हनुमान जी को नहीं कहा कि हनुमान जी आप रामे स्वरम से लंका तक समुंदर लांग सकते हो उनको विश्वास नहीं था जब जामवन जी ने कहा कि हनुमान तुम हिम्मत करो समुंदर तुम लांग सकते हो हनुमान जी ने खुटका लगाया और कॉपरेटिव क्या है आप सब मुझसे ज्यादा अन्भवी कॉपरेटर है पर तुम्हें आज कुछ चीज इसलिए बताना चाहता हूं जिससे हमारी स्ट्रेंथ का हमें परिचाय हूं मित्रों लगबग 91 प्रतिसत गाउं ऐसे हैं जहां छोटी बड़ी कोई ने कोई से ज्यादा रजिस्टर सहकारी समित्या है लगबग क्रेडिट सहकारी समित्या साड़े न आट लाग से ज्यादा क्रेडिट कोपरेटी सुसाइटी है रून न देने वाली सहकारी समित्या साट लाग से ज्यादा है राष्ट्रियस्तर के सहकारी संग 17 से ज्यादा है राज् लगबग लगबग 95,000 में से 63,000 पैक्स काम करें एक दुरुष्टी से देखे तो हर दस्वे गाउं पर एक पैक्स है मैं आके बताऊंगा इस अंतोष जनक स्थीती नहीं है मगर हर दस्वे गाउं में एक पैक्स होना दुनिया के सरकारिता के आंकरों का जब अभ्यास करते है तो अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्दी है यह पैक्सी माध्यम है किसान का कल्यान करने का यह पैक्सी माध्यम है सरकार जो कम रून से लौन बेचती है किसान के लिए रून का पैसा बेचते है उसको पारदर्सी तरीके से उसके साथ पहुँचाने का यह पैक्स में पैक्स पर बात करूंगा और प्रतिस्थ योगदान अगर मैं बताना चाहूँ तो कुसिरून वित्रण का 39 प्रतिसथ 29% वो क्वाउपरिटीव यवस्ता से जाता है उर्वरक वित्रण 35% cooperative करता है उर्वरक का उत्पादन खाद का उत्पादन वो भी लगबग 30% करता है चीनी का उत्पादन देश की कुल चीनी की लागत का उत्पादन 31% सा cooperative चीनी मिले करती है तकली स्पिंडल 39% दूत की खरीदी और उत्पादन 20% गेहू की खरीदी 13% cooperative करती है धान की खरीदी 20% करती है और मच्वारा के क्षित्र में भी cooperative का योगदान 21% है मैं इसलिए आंकड़े कहता हूँ मित्रो कि एक बहुत मद्बूट platform पर आज हम खड़े है अब समय आ गया है कि नए लक्स ताहिकरना और नए लक्सों को सिद्ध करने के लिए आगे बढ़ना यह platform जो हमारे पुर्खों ने भारत के cooperative आंदोलन के पुर्खों ने हमें दिया है वो platform पर एक मजबूत बहु मंजिला इमारत बनाने का काम यहां hall में बैठे हुए और online जुड़े हुए सभी सहकारी कारेकर और इसलिए मोदी जी ने यह सहकारीता आंदोलन का गति देने के लिए सहकारीता मंत्राले की रत्ना की हमारी सफलता चारी चीजों पर निर्बर हो सकती संकल्प सकती सापनियत परिश्रम और संग भाव से काम करना यह चार मुल सिद्धान्त है अगर हम सब अपना कॉपरेटिव के अंदर इसको लेटर एंड स्पिरिट में पहुचाते हैं तो मुझे लगता है हमारे आंदोलन को बहुत बड़ी घती मिलेगी नरेंद्र मोदी जी ने जो सहकारी मंत्रा ले बना है उसका उद्धेश है ग्रामिन क्षित्र में विकास को पहुचाने का और ग्रामिन क्षित्र में भी हर वंचित तक विकास को पहुचाने की चुनोती को पार करने की जिम्मेदारी सहकारीता मंत्रा ले की और इसका एक स्वदेशी यंत्रना बनाने की जिम्मेदारी भी सहकारीता मंत्रा लेने मित्रो कुरूसीक शेत्र में 7 साल में मोदी जीने आमूल चूर परिवर्तन लाए मैं सिर्क बजेट या आबंटन की बात करना चाहता हूं नौजार नौदस में कुरूसी का बजेट 12,000 करोर था मैं फिर से रिपीट करता हूं 12,000 करोर 12,000 करोर बहुत बड़ा लगता है मगर 2020 किसमें इस बजेट को बढ़ा कर 1,34,499 करोर रुपय कुरूसी का मैं इसलिए बताता हूं कि कुरूसी क्षेत्र नरेंडर मोधी सरकार की प्राथमिक्ता है और कुरूसी क्षेत्र की यह जो प्राथमिक्ता है उसको उसके लक्सों तक पहुचाना सरकारिता के बगएर संभव नहीं है हमने देर सारे किसानों को सपोर्ट देने की बात करें स्वामिहाथन आयोगाय तब से बात करते थे कि किसानों की आय बढ़नी चाहिए लागत से 50% ज्यादा होना चाहिए कोई नहीं देदा था पहली बार नरेंद्र मोधी सरकार ने लागत से ज्यादा MSP तई करकर किसानों को पहली बार फाइदा पहुचाने का काम किया है और मित्रो मैं बहुत सारी रिपोर्ट कोट कर सकता हूँ जिसके अंदर स्पिरिट थी मगर होती नहीं थी प्रदान मंत्री किसान सन्मान योदना देश के 11 करोड किसानों को लगबग 158,000 करोड रुपया 158,000 करोड रुपया डाइरेक डीबीटी से पहुचाया गया है मित्रो स्टार्ट अप शुरू करने का एक नया अभ्यान चला है 10,000 नए FPO बनाए गए हैं लगबग लगबग 68,65 करोड रुपया वित पोषण के लिए अलग से खर्च किया जाना है यह नाम मंडी की योदना लाए है सोईल हेल्थ कार दिया है और यह सारी चीजों के अंदर सहकारिता क्षित्र का और पैक्स का एक रोल है हमने सारी चीजों को अपने पैक्स के अंदर मजबूती से इसका ध्यान करकर इसके इंप्लिमेंटिंग एजंसी गांस तरपर बनने की सुरूआत करनी पड़ेगी तभी यह सारी चीजे नीचे तक पहुँच अब है मित्रो सहकारिता मंत्राले का जो गठन किया है कई सारे लोग कहते हैं कि स्टेट सब्जेक्ट है मैं स्टेट और सेंटर के जगड़ में पढ़ना नहीं चाहता है इसका कानूनी जवाब आरम से दिया जा सकता है मगर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ भारत सरकार का मोदी जी के नेत्रूतों में बना सहकारिता मंत्राले सब राज्यों के साथ सहकार करकर चलेगा किसी से संघर्ष करने के लिए नहीं बना इसलिए किसी ते भी मन में सोचने की जरूरत नहीं है स्टेट सब्जेक्ट है या सेंटरल सब्जेक्ट है हम मदद सब की कर सकते हैं राज्यों के भी करेंगे सब को साथ में लेंगे और अंदोलन को आगे बढ़ाएंगे सहकारी समित्यों को जमीनी स्थर्क तक पहुचाने का काम इस सहकारी ता मंत्राले के तत्वाधान में होगा बहुराज्य मर्टी स्टेट कॉपरेटिव को उसको सुगम बनाने के लिए हम बहुत कम समय के अंदर एक्ट में बहुत सारे बदलाव लेकर आ रहे हैं विकास पत्पर आगे बढ़ने के लिए एक बहुत बड़ी बात हो हमने टाई किया है कि कुछ समय के अंदर ही नई सरकार निती पहले अटल जी लेकर आये थे 2002 में अब मोदी जी लेकर आएंगे 2021 में यह आजादी का 75 साल है अमरूत महोसा में नई सरकार निती को बनाने की हम सुरुवाद भी करेंगे पैक्स को मजबूत करना हम एक लक्स रखेंगे कि आने वाले पांच साल के अंदर हर दूसरे गाओं में पैक्स हो जाए पैक्स की संक्या को 65 हजार से बढ़ा कर तीन लाग तक पहुँचाने के लिए उचित कानून ने खाका तयार करने का काम इस हखकार मंत्रा ले करेगा और वो एडवाईजरी होगा स्टेट के पास बेज़ेंगे स्टेट अपने कानूनों में परिवर्तन का है सबसे बड़ी दिक्कत एह कि एक पैक्स बेंक्रफ हो जाता है जब तक उसका वाइंडिंग अप का काम समाप नहीं होता है नया पैक्स बन नहीं सकता है इसकी कानूनी व्यवस्ता करनी पड़ेगी वो पैक्स को साइड पर रखकर वाइंडिंग अप का काम सुरू हो जाए नये पैक्स की रतना हो और सहकारित आगे बढ़ जाए हम ये भी सुनिस्चित करेंगे कि सभी के सभी पैक्स का कॉम्पिटराइजेशन समाप थो इसमें भारत सरकार भी अपना बड़ा योगदान देने वाली है और सारे पैक्स का कॉम्पिटराइजेशन भारत सरकार करने के लिए बहुत कम समय में क्योदना लेकर आएगी मित्रों computerization के साथ साथ एक ऐसा software बनाने की भी कवायद चालू करी है जो PACS, DCB और NABAD तीनों को जोड़ेगा एक ही software से accounting system PACS की, district cooperative bank की और NABAD की एक लई के साथ होगी और स्थानिय भासाओं में होगी मित्रों PACS को FPO बनाने के लिए भी क्या किया जा सकता है, इस पर मेरा मंत्रालई काम करा है, मेरा आग्रह है सहकारिता प्रसिक्षन पर, सहकारिता प्रसिक्षन को और पहना करना पड़ेगा, professional करना पड़ेगा skill development के सारे एरिया जो सहकारिता को छूते हैं, वो सारे एरिया के skill development की व्यवस्ता करनी पड़ेगी, बहुत बड़ा corporate होता है, मगर उसका उचीत उप्योकन है, इसके लिए भी मेरा मंत्रा रहे एक कारियोधना बना रहा है, credit society की भूमी का, और मजबूत और और नीचे तक ले जाने की जरूए थे, जिससे छोटे से छोटे व्यक्ति को credit मिल सके, दिपावली का त्योहार है और 1000 रुपया किस को चाहिए त्योहर मनाने के लिए इंकम है, मगर आज नहीं है, क्यूंकि दो मेने पहले घर में बीमारी आ गई थी, तो उसको 1000 रुपया मिल जाए, उसकी दिपावली अथी जाए, इस प्रकार की credit society नीचे तक बनने जाए, यह कोई बैंक नहीं कर सकता, बैंक कागज मागे अरे इसके पास कागज होते, तो 1000 रुपया लेने को काहे को आता हूँ, कागज नहीं है, हमारी cooperative credit society या जो छोटी छोटे लोन देती है, दो आंक की सर्म से देती है, और मैं मानता हूँ, इसको हम नीचे तक मजबूत करने का काम करेंगे, किसान credit card में भी PACS की भूमिका, कु सिर्फ अलपकालीन रून नहीं, सभी priority sector lending में cooperative की भूमिका बढ़ाने के लिए, सभी priority sector lending के भारत सरकार के मंत्रालयों के साथ, सकारिता मंत्रालय काम करकर, जमिन पर priority lending सभी प्रकार के cooperative के माध्यम से हो, इसके लिए हम करेंगे, जैसे स्वासाहायता जुथे, आज तक देश में स्वासाहायता जुथों ने अपनी specified society नहीं बनाई, यह अमूल जो है न, यह स्वासाहायता जुथों का ही specified society है, अमूल की तरह स्वासाहायता जुथ हर राज्ये में अपनी specified society बनाकर, छोटी छोटी स्वासाहायता जुथों ने बनाई हुई चीजों के marketing प्रेटिंग की वियस्ता कर सकता है इसके लिए भी एक विशेश कानूनी प्रबंदन करने की जरूरत है इस पर भी हम काम कर रहे हैं मच्छुवारा सहकारिता के लिए भी सबसे बड़ा समुद्र किनारा हमें पास है इसका दोहन हम परियाप मातरा में नहीं कर सकते हैं चोटे मच्छुवारों के पास बड़ी बड़ी चीजे लेने का ना नेट लेने के पैसे ना यांत्रिक बोट लेने का पैसा है तो मच्छुवारा कॉपरेटिव बना कर उनक काम किया है इसी प्रकर से ट्राइबल शित्र में ज़र्ण जाती है सहकारी जो वनुत्पाद है उसके लिए भी कॉपरेटी बना कर उसकी मार्केटिंग की व्यवस्ता ये नरेंद्र मोदी जी के नेत्रूते में हम करने जा रहे हैं मित्रो बुण्यादी खाका सहकारी समित्यों का और देश भर के हर राज्य के कानून के अंदर एक प्रकार की सिनर्जी हो इस प्रकार का प्रयास भी हमने हाथ में लिया है मुझे बालूम ने है सफलता कितनी मलेगी मगर हमारा इरादा नेक है इसलिए विश्वास है कि इसमें सफलता जुरूर मिलेगी और हम जरूर सफलोंगी मगर आज इतने सारे सहकारीता अंदलन के दिगत नेता है है उस वक्त ट्रेनिंग स्किल डेवलपमेंट पारदर सिता पारदर सी भरती प्रक्रिया और पारदर सी चुनाव प्रक्रिया और खुला सदस्य सभासत बनाने का सहकारीता ने संस्था उने करना पड़े गया ट्रेनिंग स्किल डेवलपमेंट पारदर सिता बरती में पारदर सिता और चुनाव के अंदर पारदर सिता इसको हमने लाना ही होगा तब जाकर हम आगे बढ़ पाएंगे वरना हम भी कालबाई हो जाएंगे और हम सब कायदाईत हो कि मोदी जी ने इस आंदोलन को घती देने के लिए एक बहुत बड़ा नीने किया और मोदी जी के इस नीने को सफल बनाने के लिए और सहकारीता आंदोलन को एक दम घती के साथ आगे बढ़ाने के लिए हमने सहकारीता क्षेत्र के अंदर जो आंतरि परिवर्तन करने की जरूवत है उस पर भी आत्मनिरिक्षन करकर बल देना पड़ेगा मित्रो सहकारिता कौमन सर्वी सेंटर की कलपना भी हमारा मंत्राले कर रहा है नेशनल डेटाबेज के लिए भी हमारा मंत्राले आगे बढ़ रहा है और नेशनल कॉइट्राबेज लेगा बनाने के लिए भी चार जगे से दर्खास मिली है मुझे लगता है कि ये प्रोफेशनल उनिवरसिटि की जगे कोई कॉइट्राबेज सन्स्थान बड़ा आगे आए तो अच्छा है एक National Cooperative University भी बनाने की जरूरात है कोई अपनी लेकर आए दर्खास लेकर आए तो जरूर अच्छा काम हो सकता है मित्रो दो-तिन लोगों ने चंद्रबान जी और बाकी सारे लोगों ने कुछ-कुछ-कुछ बाते दबे सवरों में कही है मैं उनको इतना कहता हूँ कि आप न बोले होते अभी चलता बोले ये भी अच्छा हुआ मुखर कर बोलते तो भी अच्छा हुआ मगरे सारी चीजों की मुझे मालूमा थे क्यूंकि मैं आप मेंसे ही हूँ अर्बन कॉपरेटिव बैंक के प्रोब्लेम्स टेक्सेशन के प्रोब्लेम्स ब्यदभाव पून रवय्या सरकार का पक्षपात सरकारी करमचारियों का पक्षपात ये सारी चीजों से मैं अगत हूँ मैं आपको विश्वास दिलना चाहता हूँ इस ख्षेत्रे के साथ कोई अन्याय नहीं कर पाएगा इतना प्रोब्लेम्स ब्रोब्लेम्स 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 ब परसिय होना चाहिए विकास सर्व समावेशक होना चाहिए विकास के मोडल के अंदर सब को छुने की तकत होनी चाहिए और विकास का मोडल सब को समाहीत करने की बाहे फेलाकर खड़ा हुआ मोडल होना चाहिए और वो कौपरेटिव के लावे संभव नहीं है इसलिए कौपरे इस तरिय अग्रिकल्चर फाइनास के धाचे को डिश्टब करने की भी बात हो रही है मैं इन सब में बहुत अभी कुछ पश्टा सी इसले नहीं कह रहा हूं कि विचार चल रहा है सबसे चर्चा भी करना है परन्तु मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि आपकी समस्या आप ज अखलिफों को समझ कर उसके निवारण के लिए प्रोयक्टिव रहा हूं और ये मोदी जी की इच्छा है देश का प्रधानमंत्री जी का ये मन की इच्छा है कि वो चाहते हैं कि छोटे से छोटे व्यक्ति को विकास की प्रक्रिया में हिस्सेदार बनाना सहकारिता के माध् परिवार को सम्रूद बनाना और हर सम्रूद हुए परिवार के संपुट से देश को सम्रूद बनाना यही सहकार से सम्रूदी के मंत्र का रहस्या है और हमें इसमें जी जान से लगना है आप मैं यहां आया हूं मेरा और मेरे साथी मंत्री जी का आपने स्वागत किया डॉक देश भर में good practices साजा करने का exchange करने का एक प्लेटफॉर्म बन सकता है आप इनिसीटिव लेकर ऐसी कोई संस्ता भारत के अंदर इसका headquarter बनाईए जो दुनिया भर की good practices के cooperative good practices के exchange का माध्यम बने हम आपका स्वागत करने के लिए यहां पर तयार है और मैं फिर से एक बार कहता हूँ कि प्रदान मंतरी जी के मन की इच्चा है कि सहकारिता के अधार पर भरत की अर्थनेत्री के विकास का एक नया अध्याई लिखा मुदी जी के आत्मनिंब्र भारत के स्वप्न को चरिताद कने के लिए सहकारिक शेत्र ने प्रमुख भूमिका निभानी होगी और सहकारिता को हमने संसकार बनाना हुगा और महत्वपुन भूमिका जो हम निभाएंगे वो आने वाला देश आने वाली पीडिया भी याद से ओनलाइन आकड़ा जो संचाली का महोदयाय ने कहा मेरे खड़े होने के पहले सवाचार करोड ओनलाइन जूड़े थे बहुत सारी समितियां भी जूड़ी है बहुत सारी डिस्ट्रिक कॉपरेटि बैंक जूड़ी है मैं सभी सहकारिता अंदोलन के अंदोलनकारियों को बहुत मन से आप सभी का धनुवयात करता हूं और विश्वास दिलाता हूं कि नई उजा के साथ सहकारिता अंदोलनको एक नए प्रान बढ़ने की कवायत जो मुदी जी ने करी है हम सब साथ में मिलकर इसको सफल बनाएंगे वंदे मात्रम भारत माता कीजे